हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। यूपीएसआईएफएस से गवर्नमेंट परमानेंट vacancy आई है, जिसमें कोई भी Master Degree candidate apply कर सकते हैं। सैलरी जो है इसमें पे लेवल टेन के अकॉर्डिंग रहेगी। एट्टी थाउजेंड से भी अधिक सैलरी आपकी रहने वाली है। परीक्षा नहीं होगी। किसी भी राज्य के कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे यदि उन्होंने Master Degree किसी भी सब्जेक्ट से किया है। और भी कई पोस्ट हैं तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर चलेंगे। रिक्रूटमेंट में आप लोगों को यहाँ पर नजर आ जाएगा। नोटिफिकेशन चेक करेंगे। last date जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन की 15 मई 2024 है। 12 अप्रैल से आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं। पोस्ट का नाम है असिस्टेंट रजिस्ट्रार। तो इसमें जो है पे मैट्रिक लेवल 10 के अकॉर्डिंग सैलरी बेसिक पे ही रहेगी 56,000 से अधिक, one lakh seventy seven thousand five hundred तक सैलरी, यानी कि आपकी स्टार्टिंग में सैलरी 80,000, 85,000 तो रहेगी। क्वालिफिकेशन जो है आपने किसी भी सब्जेक्ट से Master Degree किया है 55% मार्क्स के साथ में, बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी इंडियन यूनिवर्सिटी में आपने पढ़ाई की है या फॉरेन यूनिवर्सिटी में पढ़ाई की है, Master Degree चाहिए बस, ठीक है। 21 से लेकर जो है 40 वर्ष जो है इसमें उम्र रखी गई है। एज रिलैक्सेशन जो है as per UP government rule for the reserve category, UP government के नियमों के अकॉर्डिंग जो है जो रिजर्व कैटेगरी है उनको आयु में छूट दी जाएगी। तो Master Degree चाहिए। बाकी अगर ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने एलएलबी किया हुआ है, एमबीए किया हुआ है, एमसीए किया हुआ है, सीए किया हुआ है, या फिर किसी भी टीचिंग लाइन से जुड़े हैं, किसी भी इंस्टीट्यूट में या यूनिवर्सिटी में 3 साल आपने पढ़ाया है, तो उनको जो है इसमें प्रेफरेंस देंगे, प्राथमिकता देंगे। बाकी जो है केवल Master Degree आपकी 55% से अधिक होनी चाहिए, ये यहाँ पर जो है आपका होना ही चाहिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो, ठीक है। साइंटिफिक ऑफिसर की एक और vacancy है जिसमें साइंस स्ट्रीम के जिन्होंने फिजिक्स से Master Degree किया है या केमिस्ट्री से किया है या बायोलॉजी से किया है या कंप्यूटर से किया है, तो साइंटिफिक ऑफिसर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। 21 से लेकर 40 वर्ष इसमें उम्र, इसमें भी उम्र यही है, लेवल 10 के अकॉर्डिंग से सैलरी रहेगी। 56,000 से अधिक जो है वो आपकी बेसिक पे ही रहने वाली है। और भी कई पोस्ट हैं जैसे असिस्टेंट लाइब्रेरियन के लिए, तो इसमें जो है वो नेट वाले, पीएचडी वाले अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने असिस्टेंट रजिस्ट्रार जिसमें कोई भी Master Degree वाले अप्लाई कर सकते हैं, 21 से 40 वर्ष उम्र, और साइंटिफिक ऑफिसर, ठीक है, जिसमें एमएससी वाले, बीटेक वाले अप्लाई कर पाएंगे। और भी पोस्ट है, असिस्टेंट प्रोफेसर की है, एसोसिएट प्रोफेसर की है, प्रोफेसर की है, ठीक है। यदि आप इनकी क्वालिफिकेशन बाकी चीजें आप देखना चाहते हैं, क्योंकि बिल्कुल परमानेंट govt job है, तो आप बिल्कुल देख सकते हैं। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक शेयर कर दिया जाएगा।
असिस्टेंट रजिस्ट्रार की जो है वो चार पोस्ट हैं, जिसमें दो अनरिजर्व कैटेगरी की है, एक एससी की है और एक जो है ओबीसी कैटेगरी की है। साइंटिफिक ऑफिसर की तीन है अनरिजर्व कैटेगरी की और एक है ओबीसी की, कुल पाँच vacancy है। ठीक है, और ध्यान में रखना है last date जो है वो 15 मई 2024 है। Uttar Pradesh state institute of forensic science Lucknow, यहाँ से vacancy है। बाकी जो है जनरल इंस्ट्रक्शंस में केवल सेवन पेजेस की ही पीडीएफ फाइल है, ज़्यादा बड़ी नहीं है, आराम से जो है वो पढ़ सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक जो है आप लोगों को यहाँ पर भी दिख जाएगा और कैसे अप्लाई करना है वो अभी हम देख लेंगे। कितना फीस वगैरह मांग रहे हैं वो चेक कर लेते हैं। ये जो है पूरा एड्रेस है, the assistant registrar Uttar Pradesh state institute of forensic science, Piparsan, Sarojini Nagar, Lucknow, Uttar Pradesh, India, pin code है 226008। इसमें जो है applicant has to pay online fees, fees बहुत ज़्यादा है, पच्चीस सौ रुपये फीस है इसमें जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, बहुत ज़्यादा है इसमें fees. The applicant from S C S T P W B D category जो है वो are the domicile of Uttar Pradesh, तो उनके लिए जो है टू थाउजेंड है रुपीज, ठीक है, टू थाउजेंड रुपीज जो है इनके लिए फीस है। बाकी जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस की ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, पच्चीस सौ रुपये फीस है। Last date receipt of online application is पंद्रह मई दो हज़ार चौबीस। तो अगर आप अप्लाई करने के इच्छुक हैं, sarkarinaukri है, परमानेंट job रहने वाली है, सोच समझ के ही आप अप्लाई करिएगा। कोई भी Master Degree वाले असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोगों को एडवर्टीजमेंट दिखाई देगा, डिटेल में एडवर्टीजमेंट पढ़ सकते हैं इस पर क्लिक करके, ठीक है। नॉन टीचिंग पोजीशन के लिए यहाँ पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। बाकी जो है अप्लाई करने का लिंक इसी के सामने दिया हुआ है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। टीचिंग पोजीशन के लिए अप्लाई करना है तो सबसे ऊपर करेंगे, उसके बाद नॉन टीचिंग पोजीशन के लिए आपको नीचे मिल जाएगा। Thank you.